अगर आप अभी अभी मा बनी है और आपको नहीं पता है कि आपका बीवी हेल्दी है यह नहीं है तो ये वीडियो आपकी बहुत जादा मदद करने वाला है इस वीडियो को पूरा देखें अगर आप कुछ वक्त पहले ही मा बनी है और आपको ये नहीं पता कि कैसे आप अपने बेबी केर करें या फिर ऐसे कौन से साइन्स हैं जिससे आपको पता चल सके कि आपका बेबी हेल्दी है और उसकी ग्रोथ अच्छी हो रही है तो आपको ध्यान रखना है कुछ खास बात अगर आपका बेबी नई चीजों का अच्छे से सुन रहा है इसका मतलब यह है कि वह एक्टिव और उसके सुनने की शमता धीरे-धीरे डेवलप हो रही है आपका बेबी अच्छे से सुन पा रहा है और वह चीजों को समझ रहा है अगर आपका बेबी बहुत अच्छे से वेट गेन कर रहा है, तो इस से आपको पता चलेगा कि आपका बेबी रेगूलर डाइपर चेंज करवाता है और आपका जो पैडियर्टेशन है, वो भी आपके बेबी के वेड को रेगूलर चेक करेगा और वो बताएगा कि आपके बेबी की ग्रोथ कैसी हो रही है तो अपने बेबी को टाइम पे फीड करें ताकि टाइम पे उसके डाइपर्स चेंज करें और आप पता लगा पाएं कि आपके बेबी की ग्रोथ कैसी हो रही है इसी चीज जो कि आपकी बेबी को ग्रोथ को बताता है वो ये है कि आपका बेबी सोता कितना है अगर वो आसानी से सो जाता है तो इसका मतलब यह है कि वो healthy है और वो enjoy कर रहा है अपनी आसपास की चीजों को इसे के साथ जो बच्चे regular sleeping pattern को follow करते हैं तो की regular सो जाते हैं और वो अपने मम्य पापा को परिशान नहीं करते हैं रोते कम हैं वो बच्चे भी बहुत healthy होते हैं और उनकी growth बहुत अच्छे से होती है आपका बच्चा चार महीने का हो गया है और उसके अंदर कुछ regular चीजे देखने को मिलती है जैसे कि उसे भूक लगे तो वो रूने लग जाता है और आप खाना खिला देती हैं आप उसको feed करा देती है उसके बाद अगर वो चिप हो जाता है इसे के साथ और वो आपको अच्छे से सुन रहा है आपकी चीजों पर react कर रहा है तो य तो में follow करें instagram और facebook पे और instagram और facebook पे फॉलो करने के लिए links आपको description box में मिल जाएगी एचया प्यविए झाहिए झाहँ टिक और टीकेर।